ओम साइराम सभी को साधर प्रणाम आज मैं आपके सामने पढ़ने जा रही हूँ अध्याय तीस श्री साई सचरित्र इस अध्याय में बतलाया गया है कि तीन अन्य भक्त किस प्रकार श्रडी की और खीचे गए प्राक कथन जो बिना किसी कारण भक्तों पर स्निह करने वाले दया के सागर हैं तथा निर्गुण होकर भी भक्तों के प्रेमवश ही जिनोंने स्वेच्छा पुर्वक मानव शरीर धारन किया जो ऐसे भक्त वच्सन हैं कि जिनके दर्शन मात्र से ही भवसागर के भय और समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं ऐसे ही श्री साइनार महाराज को हम नमन करें भक्तों को आत्मदर्शन कराना ही संतों का प्रधान कार्य है श्री साइन जो संत शिरोमनी है उनका तो मुख्य धेय यही है जो उनके श्री चरणों की शरण में जाते हैं उनके समस्त पाप नश्ट होकर निश्चित ही दिन प्रतिदिन प्रगती करते हैं उनके श्री चरणों का इसमरण कर पवित्र स्थानों से भक्तगन श्रडी आते और उनके समीप बैटकर श्लोक पढ़कर गायतरी मंतर का जाप किया करते थे परन्तु जो निर्बल तथा सर्व प्रकार से दीन हीन है और जो यह भी नहीं जानते कि भक्ती किसे कहते हैं उनका तो किवल इतना ही विश्वास है कि अन्य सब लोग उन्हें असहाय छोड़कर उपेक्षा भले ही कर दे परन्तु अनाथों के नाथ और प्रभूश्री साई मेरा कभी परित्याग न करेंगे जिन पर वे कृपा करें उन्हें प्रचंड शक्ती, नित्या नित्या में विवेक तथा ज्यान सहज ही प्राप्त हो जाता है वे अपने भक्तों की इच्छाएं जानकर उन्हें पूर्ण किया करते हैं इसलिए भक्तों को मनोव अंशित्फल की प्राप्ती हो जाया करती है और वे सदा कृतग्ण बने रहते हैं हम उन्हें साश्टांग प्रणाम कर प्राक्तना करते हैं कि वे हमारी तुर्टियों की और ध्यान न देकर हमें समस्त कष्टों से बचा ले जो विपत्ती ग्रस्त प्राणी इस प्रकार श्री साई से प्रातना करता है उनकी कृपा से उसे पूर्ण शान्ती तथा सुख सम्रिधी प्राप्तों होती है श्री हेमांडपन कहते हैं कि है मेरे साई तुम तो दया के सागर हो यह तो तुम्हारी ही दया कफल है जो आज यह साई सचरित्र भक्तों के समक्ष प्रस्तुत है अन्यता मुझ में इतनी योग्यता कहा जो ऐसा कठीन कार्य करने का दुस्साहस भी कर सकता जब पुर्ण उत्तरदाईत्व साई ने अपने उपर ही ले लिया तो हिमाडपंत को तिलमात्र भी भार प्रतीत न हुआ और नहीं इसकी उन्हें चिन्ता ही हुई श्री साई ने हमें इस गरंत की रूप में उनकी सेवा स्विकार कर ली यह केवल उनके पुर्वजन्मक के शुभ संसकारों के कारण ही संबव हुआ जिसके लिए वे अपने को भाग्यशाली और कृतार्थ समझते हैं नीचे लिखी कथा कपोल कल्पित नहीं वरन विशुद्ध अमृत तुल्य है इसे जो रुदयंगम करेगा उसे श्री साई की महानता और सर्व व्यापकता विदित हो जाएगी परन्तु जो वाद विवाद और आलोचना करना चाहते हैं उन्हें इन कथाओं की और ध्यान देने की आवश्यक्ता भी नहीं है यहां तर्क की नहीं वरन प्रगाड प्रेम और भक्ती की अत्यंता पिक्ष्या है विद्वान भक्त तथा श्रद्धालूजन अत्वा जो अपने को साई पद सेवक समझते हैं उने ही ये कथाओं रुचिकर तथा शिक्ष्याप्रत प्रतीत होंगी अन्य लोगों के लिए तो वे नीरी कपोल कलपनाएं ही हैं श्रीसाई के अंतरंग भक्तों को श्रीसाई लिला ये कलपतरू के सद्रश्य हैं श्री साही लिला रुपी अम्रुत्पान करने से अज्ञानी जीवों को ग्यान, ग्रस्था श्रम्यों को संतोश तथा मुमुक्षूओं को एक उच्च साधन प्राप्तो होता है। अब हम इस अध्याई की मूल कथा पर आते हैं। काका जी वहिद्य, नासिक जिले के वणी ग्राम में काका जी वहिद्य नाम की ख्यक्ती रहते थे। वे श्री सप्तश्रुंगी देवी के मुख्य पुजारी थे। एक बार वे विपत्तियों में कुछ इस प्रकार ग्रसित हुए कि उनके चित्त की शान्ती भंग हो गई और वे बिल्कुल निराश हो उठे। एक दिन अतिव अथित होकर देवी के मंदिर में जाकर अंताकरन से वे प्रात्ना करने लगे कि हे देवी, हे दयामई, मुझे कश्टों से शिग्र मुक्त करो। उनकी प्रात्ना से देवी प्रसंद्न हो गई और उसी रात्री को उन्हें स शान्त और स्थिर हो जाएगा। बाबा का परिचे जानने को काका जी बड़े उत्सुक्त है। परंतु देवी से प्रश्न करने के पूर्व ही उनकी निद्रा भंग हो गई। वे विचारने लगे कि ऐसे ये कौन से बाबा हैं जिनके और देवी ने मुझे संकेत किया है। कुछ देर विचार करने के पश्चात वे इस निशकर्ष पर पहुँचे कि संभव है कि वे रयमबक केश्वर बाबा शिव ही हो। इसलिए वे पवित्रत रिर्थत रयमबक गए और वहां दस दिन व्यतित किये। वे प्राता काल उठकर स्नानादी से निवरत्त हो दुद् रात्री में देवी ने उन्हें पुना स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि तुव व्यर्थ ही त्रयमबक केश्वर क्यों गया। बाबा से तो मेरा अभी प्राय था शिर्डी के श्री साई समर्थ से। अब काका जी के समक्ष मुख्य प्रश नहीं हो उपस्तित हो गया कि वे पूछा जाए तो संत और अनंत एक ही हैं और उनमें कोई भिन्नता नहीं। यदि कोई कहे कि मैं स्वतह ही अमुक संत के दर्शन को जाऊंगा तो इसे नीरे दंभक के अतिरिक तो और क्या कहा जा सकता है। संत की इच्छा के विरुद्ध उनके समीब जाकर कौन दर्शन ल जाएगी और उतनी ही शिग्रता से उनकी मनोकामना भी पुर्ण होगी। जो निमंतरन देता है वह आधर आधित्य का प्रबंद भी करता है। काका जी के संबंद में सचमुच यही हुआ। शामा की मान्यता जब काका जी शुर्डी आतरा करने का विचार कर रहे थे उसी समय उनकी हाँ एक अतित्य आया। शामा बाबा के अंतरंग भक्तों में से थे वह ठीक इसी समय वणी में क्यों और कैसे आप भूचे। अब हम इस पर दुष्टी रालें। बाले अवस्था में वे एक बार बहुत बिमार पड़ गए थे। उनकी माता ने अपनी कुल देवी सब्तश्रंगी से प्रातना की कि यदि मेरा पुत्र निरोग हो जाए तो मैं उसे तुम्हारे चर्णों पर लाकर डालूँगी। कुछ बर्शों के पश्चा थी उनकी माता के स्तन में दाद हो गई। तब उन्होंने पुनहा देवी से प्रातना की कि यदि मैं रोग मुक्त हो जाऊं तो मैं तुम्हें चांदी के दो स्तन चड़ाऊंगी। पर ये दोनों वचन अधूरे ही रहे। परन्तु जब वे मृत्युशेयां पर पड़ी थी तो उन्होंने अपने पुत्र शामा को समीब बुलाकर उन दोनों वचनों की स्मृति दिलाई तथा उन्हें पुर्ण करने का आश्वासन पाकर प्रान त्याग दिये। कुछ दिनों के पश्चात्वे अपनी प्रतिग्या भूल गए और इसे भूले पूरे तीस पर्षव यतित हो गए। तबी एक प्रसिद्ध जोतिशी शृड़ी आये और वहां लगभग एक मास ठहरे। श्रीमान बुटी साहेब और अन्य लोगों को बतलाई उनकी सभी भविश्यवानी पाया सही निकली जिनसे सबको पूर्ण संतोष था। की स्मृति हो आई। अब और विलंबक करना खतरनाख समझकर उन्होंने सुनार को बुलाकर शिग्र चांदी के दोस्तन तयार करवाए और उन्हें मस्जिद में ले जाकर बाबा के समक्षिरक दिया। तदा प्रणाम कर उन्हें स्विकार कर वचनमुक्त करने की त्राथना की शामा ने कहा कि मेरे लिए तो सब्तश्रंगी देवी आप ही हैं परन्तो बाबा ने साग्रह कहा कि तुम इसे इन्हें स्वयाम ले जाकर देवी की चरणों में अर्पित करो बाबा की आज्या वहुदी लेकर उन्होंने वणी को प्रस्थान कर दिया। पुजारी का अगर पूछते पूछते वे काका जी के पास जा पहुँझे। काका जी इस समय बाबा के दर्शनों को बड़े उत्सुक दे। और ठीक ऐसे ही मोके पर शामा भी वहां पहुँच गये। वह जयोग भी कैसा विच्चित था। काका जी ने आगन तुक से उनका परिचय प्राप्तकर पूछा कि आप कहां से पधार रहे हैं। जब उन्होंने सुना कि वे श्रडी से ही आ रहे हैं तो वे एकदम प्रेमोन मत्त हो शामा से लिपट गए। और फिर दोनों का श्री साही लिलाओं उपर वारताला आरंब हो गया। अपने वचन संबंदी पूरुन करवे काका जी के साथ श्रडी लोटाए। काका मस्जिद पहुचकर बाबा की श्री चरणों से जाल इपटे। उनके नित्रों से प्रेमाश्रूं की धारा बहने लगी और उनका चित्त स्थेर हो गया। देवी के दृष्टान तनुसार जैसे ही उन्होंने बाब अंद नश्ट हो गई और वे परम शांती का अनुभाव करने लगे। वे विचार करने लगे कि कैसी अद्भुच शक्ती है कि बिना कोई संभाशन या प्रशनोत्तर किये अथवा आशिश पाए दर्शन मात्र से ही अपार प्रसनता हो रही है। सचमुच में दर्शन का महत इसे ही कहते हैं। उनके तुरशित नेत्र साइचरणों पर स्थिर हो गए और वे अपनी जिम्वा से एक शब्द भी न बोल सके। बाबा की अन्य लिलाए सुनकर उन्हें अपार आनंद हुआ और वे पुर्ण तह बाबा की शरनागत हो गए। सब चिंताओं और कश्टों को भूलकर वे परम आनंदित हुए। उन्होंने वहां सुख पुर्वग बाहरा दिन व्यतित किये और फिर बाबा की आग्या आशिर्वात तता उदी प्राप्तकर अपने घर लोट गए। खुशाल चंद रहाता निवासी। ऐसा कहते हैं कि प्रहाता वेला में जो स्वप प्रस्तूत है। बाबा ने एक दिन तृतिया पहर काका सहेब को तांगा लेकर रहाता से खुशाल चंद को लाने के लिए भेजा क्योंकि खुशाल चंद से उनकी कई दिनों से भेट न हुई थी। रहाता पहुचकर काका सहेब ने यह संदेश उन्हें सुना दिया। यह स गोडे का उचित प्रबंद न हो सकने के कारण मैंने अपने पुत्र को यह सुचना देने के लिए ही उनके पास भेजा था। जब वह गाओं की सीमा तक ही पहुचा था तभी आप सामने से तांगे में आते दिखे। वे दोनों उस तांगे में बैटकर श्रीडी से भेटकर उन्हें बड़ी प्रसनता हुई बाबा की यह लीला देख खुशाल चंद गदगद हो गए बंबई के रामलाल पंजाबी बंबई में बंबई के पंजाबी ब्रहामन श्री रामलाल को बाबा ने स्वपन में एक महंत के वेश में दर्शन देकर श्रडी आने को क जो आमंतरन देता है वही आने का प्रबंद भी करता है और अंतर में हुआ भी वैसा ही उसी दिन संध्या समय जब वे सड़क पर टहल रहे थे तो उन्होंने एक दुकान पर बाबा का चित्र टंगा देका स्वपन में उन्हें जिस आकृती वाले महंत के दर्शन हुए थे वे इस चित्र के ही सदृष्ष थे पूश्टाश करने पर उन्हें अग्याद हुआ कि यह चित्र श्रडी के श्री साई समर्थ का है और तब उन्होंने शिग्र ही श्रडी को प्रस्थान कर दिया तथा जीवन पर यंत श्रडी में ही निवास किया इस प्रकार बाबा ने अ अपने दर्शन के लिए श्रडी में बुलाया और उनकी लौकिक तथा पारलोकिक समस्ति इच्छाएं पूर्ण की श्री सद्गुरू साइनात अरुपनमस्तु श्रवं भवतु